नमस्कार, मैं Ashish Rathore आपका फिर से एक बार स्वागत करता हूं। दोस्तों, पिछले कुछ दिनों से सुप्रीम कोर्ट SBI को लेकर के काफी ज्यादा सख्त है और सुप्रीम कोर्ट क्यों SBI को लेकर के इतना ज्यादा सख्त है, वो मुद्दा है electoral bonds को लेकर के, चुनावी चंदा को लेकर के। और ये electoral bonds आखिर है क्या, इस विषय में बात करेंगे। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के सख्त होने पे SBI ने कदम तो उठा दिया है, लेकिन आज SBI ने सुप्रीम कोर्ट के कहने पे आज किया क्या ऐसा, वो खबर सिलसिलेवार तरीके से आपको बताएंगे और दिखाएंगे भी दोस्तों। लेकिन जरा ये समझिए कि जब सुप्रीम कोर्ट सख्त होती है और यहां पर सुप्रीम कोर्ट ने साफ तौर पे SBI को यह बात कही कि electoral bonds का पूरा डेटा आप 12 मार्च तक इलेक्शन कमीशन को दे दीजिए और 15 मार्च तक इलेक्शन कमीशन जो है electoral bonds का डेटा अपने वेबसाइट पे पब्लिश कर देगी। हालांकि समय मांगा 30 जून तक SBI ने, लेकिन तुरंत सुप्रीम कोर्ट सख्त हो जाती है और लताड़ भी लगाती है। इस पे आपको बता दें कि प्रशांत भूषण जो हैं काफी ज्यादा खुश होते हैं कि अरे SBI को सुप्रीम कोर्ट ने पूरी तरीके से लताड़ लगा दी, और कहते हैं कि SBI के आवेदन पर सुप्रीम कोर्ट से जो सख्त रुख अपनाया उस पर प्रशांत भूषण पूरी तरीके से खुश हो गए, पूरी तरीके से सीना पीटने लगे। कुछ गोदी मीडिया तुरंत कूद करके सामने आते हैं और कहते हैं कि अरे सुप्रीम कोर्ट ने तो SBI को लताड़ लगा दिया electoral bonds को लेकर के। कुछ लोग बीजेपी को इसमें पूरी तरीके से टारगेट करने लगी कि अरे अब तो पूरी तरीके से गुप्त खुलासा हो जाएगा कि electoral bonds में कितनी चुनावी चंदे बीजेपी को मिले हैं, सबसे बड़ी पार्टी को मिले हैं, अरे अब तो पूरा एक्सपोज हो जाएगा बीजेपी। लेकिन ये विपक्ष का ये एक गेम था और गोदी मीडिया उससे पूरी तरीके से मिला हुआ था कि लोकसभा चुनाव से पहले electoral bonds का डेटा सुप्रीम कोर्ट पूरी तरीके से सख्त और समय देने के लिए भी तैयार नहीं, आखिर सुप्रीम कोर्ट किसके लिए काम कर रही है? चलिए वो तो बात का बात है, लेकिन आज जो खबर आई वो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है। SBI पूरी तरीके से एक्टिव हो गया। जो काम 26 दिन में करना चाहिए था वो काम दो दिन में करके दिखा दिया SBI ने। और देखिए सच को आंच क्या, जब हम सही हैं, जब हमने कोई गलत काम नहीं किया है तो हम डरेंगे क्यों? तो SBI दिन रात लगा दिया उसने electoral bonds का डेटा जुटाने में, और पूरी तरीके से लीगल और ऑथेंटिक। दोस्तों देखिए electoral bonds है क्या कि कोई भी राजनीतिक पार्टी को अपना कमाई होता नहीं है, उन्हें चंदा मिलता है, गुप्त चंदे होते हैं। अगर उसको पब्लिश नहीं किया जाता है तो अंडर द टेबल होते हैं। बहुत सारे ऐसे मामले होते हैं, विपक्ष के काले कारनामे भी आपने सुने होंगे कि अंडर द टेबल चुनावी चंदे आए और आपको पूरी तरीके से वो टेंडर दे दिया, वो पूरा खेला कर दिया, ये तमाशा होते रहता है। तो इसीलिए एक नियम लाया गया electoral bonds का कि इसमें आपको जो जो चुनावी चंदे मिल रहे हैं उसका पूरा डेटा पब्लिश होना चाहिए इलेक्शन कमीशन के वेबसाइट पे। अब देखिए यहां पे सुप्रीम कोर्ट ने साफ तौर पे आदेश दिया था कि 12 मार्च तक electoral bonds का डेटा तुम दे देना इलेक्शन कमीशन को, और चुनाव आयोग 15 मार्च तक अपने वेबसाइट पे डालेगा। ये पूरी तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने लतार लगाई थी। SBI ने पूरी तरीके से समय भी मांगा था कि दे दीजिए समय, दिक्कतें हैं ये वो तमाशा, लेकिन सुप्रीम कोर्ट सख्त हो गई। लेकिन दोस्तों जो खबर आती है इससे एक विरोधी गैंग गोदी मीडिया सीना पीट रहा है। रवीश कुमार सीना फाड़ फाड़ करके दिन रात बीजेपी को टारगेट करके SBI के लोगों में छोटी सी मोदी जी की फोटो दिखा करके वो पूरी तरीके से टारगेट किए हुए था। लेकिन आज जब SBI ने जब इलेक्ट्रोल, electoralbonds का डेटा पूरी तरीके से इलेक्शन कमीशन को दिया तो रवीश कुमार चुप हो गए। रवीश कुमार के पास बोलने के लिए कोई शब्द नहीं है। लेकिन कूदते हुए सबसे पहले इंसान यही है जो आता है बीजेपी को टारगेट करने, और सबसे पहला बेलज और बेशर्म इंसान यही है जो दुबक करके चुपचाप होकर के शांत हो जाता है। देखिए आपको पूरी खबर दिखाते हैं दोस्तों, जरा देखिए, क्योंकि सबूत के साथ भी तो बात करना होता है। ये देखिए आप थोड़े देर पहले की खबर मैं आपको दिखा रहा हूं। SBI ने इलेक्टोरल बॉन्ड का डेटा इलेक्शन कमीशन को भेज दिया है, 15 मार्च तक वेबसाइट पे अपलोड कर दिया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने आज की जो डेट है वो डेडलाइन दी थी। ये दैनिक भास्कर की खबर है। कुछ लोगों को एक न्यूज पे तो भरोसा नहीं होता है। चलिए ये एनडीटीवी की खबर है, ये भी देख लीजिए। SBI ने इलेक्शन कमीशन को भेजा चुनावी बॉन्ड का ब्यौरा, सोमवार को सुप्रीम कोर्ट ने दिए थे सख्त आदेश। अब देखिए आगे भी देखिए, ये भी एक ऑफिशियल न्यूज पोर्टल है, इसमें भी दो मिनट पहले की खबर है। सुप्रीम कोर्ट की 12 मार्च की समय सीमा समाप्त होते ही SBI ने चुनावी बॉन्ड पर दस्तावेज तैयार किए। ये पूरा खबर हमने आपको दिखा दिया दोस्तों। अब इसमें बताइए आप कि सुप्रीम कोर्ट ने तो सख्त कदम दिए, सख्त आदेश दिए, SBI ने पूरा कर दिए। 15 मार्च तक वो सामने भी आ जाएगा, शुक्रवार को साढ़े पांच बजे तक। वो पूरा वेबसाइट पे भी, इलेक्शन कमीशन के वेबसाइट पे भी electoral bonds का डेटा सब देख सकता है। लेकिन अब जो मोदी सरकार को जो टारगेट कर रही थी गोदी मीडिया, क्या माफी मांगेगी? उनके पास अब कोई भी माफी मांगने का कोई रास्ता ही नहीं बचा है। और तमाशा तो देखिए, तमाशा इस तरह का कि कपिल सिब्बल भी सामने कूद करके आते हैं और कपिल सिब्बल भी स्टेटमेंट देते हैं। जरा देखिए, आपके स्क्रीन पे शेयर कर रहा हूं मैं। Electoral Bonds को लेकर के कपिल सिब्बल कहते हैं कि चुनावी बॉन्ड विवरण प्रकट करने के लिए समय बढ़ाने के लिए SBI का आवेदन केवल जून में समय मांगा था कि जून में हम दे देंगे आपको electoral Bonds का डेटा 30 जून तक, लेकिन नहीं दिया सुप्रीम कोर्ट ने समय। तो 13 मार्च 2024 तक नहीं, जैसा कि सुप्रीम कोर्ट ने निर्देश दिया है। अब जब SBI ने रोकने की कोशिश की, अदालत तनकर खड़ी रही। चलिए, अदालत तनकर खड़ी रही, अच्छी बात है, लेकिन 12 मार्च का डेडलाइन था। 12 मार्च को जो है इलेक्शन कमीशन को डेटा दे दिया है। 15 मार्च तक जो है वो इलेक्शन कमीशन के वेबसाइट पे भी दिख जाएगा। लेकिन आपकी इतनी खुशी कपिल सिब्बल का भी ये साफ तौर पे लगता है कि अंदर से खुशी है कि अरे अब तो पूरा डेटा लीक होगा, अब सब एक्सपोज हो जाएंगे। अरे जो सच होता है उसे दिक्कतें क्या, जो झूठ होता है उसको अपनी डेटा लीक करने में डर होता है। यहां साफ तौर पे दोस्तों देखिए जरा कि दैनिक भास्कर का ही ये खबर है कि इलेक्टोरल बॉन्ड मामले में SBI ने पूरा डेटा चुनाव आयोग को मंगलवार यानी आज साढ़े पांच बजे सौंप दिया है। बार एंड बेंच ने ट्विटर पे ये जानकारी दी है। इलेक्शन कमीशन इस पूरे डेटा को 15 मार्च तक अपलोड करेगा। अब इसमें कोई बड़ी बात है ही नहीं, इसमें छुपाने के लिए कोई मामला है ही नहीं। हमने आपको सबूत भी दिखा दिया, पूरा आपको मामला भी बता दिया कि सब क्लियर है, कुछ छुपाने के लिए बचा नहीं है। आप अपने बारे में सोचें कि आपकी क्या स्थिति होगी। देखिए, Electoral Bonds में हजार हजार करोड़ रुपए का चंदा आता है, उसका पूरा डेटा, SBI सबसे बड़ी बैंक है और सबसे बड़ी बैंक है तो उनके पास पूरा डेटा होता है और उसी डेटा को पब्लिश करने की बात हो रही थी। अब समय चाहिए था, भले सुप्रीम कोर्ट ने सख्त आदेश दे दिए, लेकिन इतनी जल्दी अगर सुप्रीम कोर्ट भ्रष्टाचारियों को सजा देने में अगर लगा देती तो शायद इस भारत देश में भ्रष्टाचारी बचते ही नहीं, उनका पूरी तरीके से खेल खत्म हो जाता। लेकिन आज समय बढ़ाने को लेकर के SBI ने जो समय मांगा था Electoral Bonds के डेटा को जमा करने के लिए इलेक्शन कमीशन को समय मांगा था SBI ने, भले सुप्रीम कोर्ट सख्त कदम उठाती है, कपिल सिब्बल उस पर खुशी जताते हैं, लेकिन जरा यह भी तो देखें कि एक ऑफिशियल खबर से आती है कि केंद्र के खिलाफ लड़ने के लिए यही कपिल सिब्बल, केरल सरकार जो है कपिल सिब्बल को फीस देती है 75 लाख रुपए। अब इस पे भी पूरी तरीके से हंगामा मच रहा है। आपका क्या कहना है? ये पचहत्तर पचहत्तर लाख रुपए केंद्र सरकार के खिलाफ खड़े होने के लिए आप ले लेते हैं और यहां तमाशा करते हैं। अभी देखिए दोस्तों, आपको यह भी दिखाते हैं कि चुनाव आयोग इलेक्टोरल बॉन्ड की खरीद को भी सार्वजनिक करेगा, जो अब तक केवल सीलबंद लिफाफे में सुप्रीम कोर्ट में जमा किए गए थे। 11 मार्च को सुप्रीम कोर्ट ने बैंक को फटकार भी लगाई थी और 12 मार्च शाम तक डिटेल देने को निर्देश भी दिया था। तो जो सुप्रीम कोर्ट ने निर्देश दिया था SBI ने उसको पूरी तरीके से पूरा किया। और अब थोड़ा आपको बैक में लेकर के चलते हैं। मामला जो हुआ, मामला विवादित हुआ, इस पे सीजेआई ने क्या स्टेटमेंट दिए वो भी आपको दिखाते हैं। देखिए जरा, सीजेआई कहते हैं कि हमने 15 फरवरी को फैसला दिया था, आज 11 मार्च हो गया है, पिछले 26 दिनों में आपने क्या कदम उठाए, कुछ भी नहीं बताया गया है, आपको जानकारी देनी चाहिए। लताड़ लगाया SBI को कि सुधर जाओ और Electoral Bonds का पूरा डेटा इलेक्शन कमीशन को भेजो। हालांकि सीजेआई ने लताड़ लगाई कि 26 दिन में आपने क्या किया। आगे देखिए, सुप्रीम कोर्ट यह भी कहती है SBI को अपने चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर का एफिडेविट फाइल करना होगा, जिसमें लिखा होगा कि SBI दिए गए आदेशों का पालन करेगी, हम अभी कोई कंटेम्प्ट नहीं लगा रहे हैं। अगर आज के आदेश का वक्त रहते पालन नहीं किया तो हम SBI के खिलाफ लीगल एक्शन लेंगे। तो सुप्रीम कोर्ट ने पूरी तरीके से ये बात भी कही थी कि भैया हमने जो जो तुमको कहा है, जो जो बातें कही है, उस पर तुरंत एक्शन लो, नहीं तो तुम्हारे ऊपर लीगल एक्शन लेंगे। तो चलिए, जो बातें थी कि सुप्रीम कोर्ट ने जो सख्त आदेश दिए थे कि तुम्हें electoral bonds का डेटा इलेक्शन कमीशन को देना पड़ेगा और 15 मार्च को इलेक्शन कमीशन के ऑफिशियल वेबसाइट पे उसे पब्लिश भी करना पड़ेगा, तो उन वादों को SBI जो है वो पूरा करती हुई दिख रही है, लेकिन इससे विरोधी और विपक्षी जो है वो पूरी तरीके से सीना पीटते हुए दिख रहे हैं। हालांकि आप क्या सोचते हैं दोस्तों, इन तमाम मुद्दों पे अपने विचार व्यक्त कीजिएगा और ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा। Thanks for watching my video. जय हिंद, सत्यमेव जयते।